दोस्तों सलाम ओलेकुम बहुत सारे भाई का कहना होता है कमेंट भी करते हैं कि सर अभी चार दिन वी कलजपिलेट डालने से लेकिन पीक उप नहीं बन रहा है जैसा कहता है कोई कोई भाई कहते हैं । दो मैने में ही कलजपिलेट खराब हो जाती है तुन सब भाईस आपके लिए खास करके कहना चाहूंगा और मेकनिक भाई के लिए भी इसमें दो तरह की बात होती है एक कस्टमर भूल करते हैं कि कस्टमर यह कहते हैं कि यार अभी कम खर्चे में ही चला दो हमारा काम हो जाएगा फिर वाद में हम और भी पैसे लगा के हम अच्छे से गाड़ी पर्चे न होता है कि कि आर अगर जादा अगर हम पैसे लगवा दिये कर वात में तो पहां तो बहुत तरह की बात आती यह इंजन के विशे में तो इसी तरह आपके सामने आज में एक डिम योगा बाइक के लिए एक कलच के बारे में बताने जा रहा हूं जबके सामने कलच चेंटर हब न्यू है और यह कलच चेंटर हब अल्ड है इस दोनों में मैं फॉल्ड दिखाऊंगा कि आखिर यह सब समस् प्रेंड नहीं है कलच सेंटर हब को देखते हुए मुझे ऐसा लग रहा कि कलच प्रेड में भी कोई दिक्कत नहीं होगी मैं आपको पहले पुराना वाला दिखा देता हूँ तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर लाइट आउन कर लेता हूँ देखिए यह पराने कलच हब है इसकी घांटे देख सकते हैं आप ऐसा लगता है कि लेत मसीन से कटिन करवाके बना दिया है इस तरीके से इसमें बहुत ज़्यादा गड़ा हो गया है जबकि यह बिल्कुल पलैन रहना चाहिए यह हिस्सा जो बाहरी हिस्सा होता है यह वीडियो दोनों के लिए मिस्तरी के लिए भी केस्टोमर के लिए भी बिल्कुल अच्छा वीडियो है अब देख फूरा वीडियो देखें यह जो बाहरी घाट है यह चीजें यहां पर बराबर रहती है और कलच प्लेट यह कलच प्लेट इस तरीके से चलती चलते इदर नहीं खाके इसका अंदर कार्मुनियम खा गया इतना पावर होता है कलच प्रेट के अंदर बताइए यह यानि कि पूरी तरीके से कलच हब बिल्कुल बरवाद हो चुकी है हम कितनों भी कलच प्रेट नहीं डालते रहेंगे लेकिन यह काम नहीं करेगा थोड़ी दिन चलेगी एक बगाद मेहने या आप नहीं लगाते हैं तो उस टाइम भी आप देखना कि वह पीकप नहीं बनती जो बनना चाहिए तो यह बिल्कुल कंबलेन हैं यह किसी भी हालत में नहीं चलेगी तो इसे मैं साइट रखता हूं आपको दिखाता हूं कलच सेंटर अब यह ही धिक लि सेंटर की हाला था है तो यह पाख ली कर दो बहुत यह वी ख приготов है लेकिन उत्तम नहीं जितना की कर लख होना चाहिए कर सेंटर में कमी है अगर आप चाहे तो इसे चला सकते हैं लेकिन इसमें जब लेकिर बन जाती है तो इसके वज़े से कलेश प्लेट में ज़दी पहुचता है तो हमें चाहिए कि ये दोनों चाहिए दोनों ज्यादा अंतर नहीं है एक सो सतर असी रुपय की पार्ट सा आ जाती है अब दीखे कलेश प्लेट तो मुझे जैसा लग रहा है कि ठीक होगा क्योंकि वाई साब कह रहे तो मिना कलेश प्लेट भी चैंज कराया था लेकिन वह पीकप नहीं बन रहा है जो बनना चाहिए कभी कभी किप सिलिप करता है तो सारा कंपलेश ये कलेश हब से ओरा था तो ये पूरा कंपलेश प्लेश हबसे और आपके सामने जो निव कलर सेंटर रहे मैं अब कर दिखा देरा हूं हम विल्कुल ये औरजिनल है जानी मिनेटम है अब मैं आपको दिखा दों कि कुछ मेकैनिक हो चाहिए मैं ही कूश हूँ मुझसे भी गलतियां होती है लग फिटिंग करने में अब हमें यह नहीं सोचना है कि यार हम इतने बड़े मिश्टरी है तो हमसे गलती नहीं होगी जरूर गलती होती है और हुआ भी है होंडा शाहिन वाइक में उसका में वीडियो वीडियो काफी ज्यादा चलिए अभी तक डेली 9500 कम से कम वह वीडियो में हमारे पास यह कलच हब है इसमें थोड़ा से कम्पलेन है एक कमेंड के यार औरिजिनल रहते हैं फिर भी ऐसा क्यों होगा ऐसा तो नहीं होना चाहिए इसी तरीके से उसमें भी एक समझिया थी यहां पर देखिए अब दिहान से देखें अब देखें यहां पर एक नौक सा बना हुआ है कि लाइट बंद करके दिखाता हूं आपको लोगाई अब लुकुल लिहान से देखें यहां पर एक नौक सा बना हुआ है तो इसी तरीके से एक मैंने TV क्या टूम मैंने setting किया लेकिन वह काम नहीं कर रहा था तो मैंने जब खोला तो मैंने देखा कि उसका यहां पर चोटे लगी थी यहां पर यह थोड़ा यह हिस्सा इधर दब गया था इसी तरीके से यहां भी लगा हुआ था तो वह काम नहीं कर रहा था तो यहीं सब मेरा कहना होता है कि आप जब भी कला सेंटर अब लगाएंगे पूरा अच्छे तरीके से यह सारे कि यह सारा खांचा इसका बिलकुल टेस्ट कर लें कि कहीं ऐसा चोड तो नहीं लगी भी है तो हलका अगर ऐसा भी चोड लगता है तो यह माथा नोक बन जाता है फिर सही से यह जो जो होती है यहाँ पर अंदर ठीक से पाता नहीं है यह फिर ठीक से पाएगा नहीं और यह यह बिल्कुल फिरी रहना चाहिए अगर यह फिरी नहीं होगा तो कभी भी कलाच प्लेट अपको ठीक से काम नहीं करेगा है है अब यह क्लर से लगाने का एक टैमिंग होता है मैं इधर से लिए लगाता हूं यहां से नहीं है इसका हुआ होutta मैं आपको बarmed है असला वब इद्लकुल जैनुबिंवी है दोने बिल्कुल और दिखाता हूं आपको कि दिखें हैं इसमें भी लिखा हुआ एक सेड़े इसमें भी लिखा हुआ है आकसेड़े है THIS मेने अरीजिनल लिया हएं मारे पास साइब में आगज़ अ हम्मारे पेकिन है हम पैकीन भी आपको दिखा देते हैं कि दिखिए यह है यह कलच हब का है यह 245 रुपए है कलच हब का नाम है सेंटर का इससे 180 लमसम होगी ध्यान नियारा मुझे इसका पैकिंग फड़ गया है दोनों सेम है औरिजिनल है ठैसल है कि इसमें वह चीज लिखा हुआ जिस तरह मिलकुल अच्छे तरीके से लिखा हुआ है अगर हलका लिखा हुआ हो तो आप समझेक है नेकर मेरे समझ में तो आड़को लन है जानता हम इसक क्वायरेटी देख रहा व कौयれटी भी देखा की जाता है इसका पिशाली मैं इसका थोड़ा मैंने जो देखा यहां पे जो थोड़ा कमी है मैं इसको सही कर लेता हूं इस जगा को खर यह तो ज्यादा नुकसान वाली बात नहीं थी जगा लेकिन मुझे दिखाना था कि इस तरह का कंपलेन आती है जो उस होंड़ाशायन में यहां पी अधान के कलच हब में यहां पी कंपलेन था यह थोड़ा नोक निकल गया था अब देख भी सकते हैं कि मैंने उस तरह का स बैदर रहा है ही चलिक हम अपको बहता है कि आपको setting कैसे करना है नहीं हमें पहले इस कंड़ैक्ट को इस करेंटर का से लगाएगे कि यह बने सभी पलेटन लगा दिया इसके अंदर अब देखिए अब दूस्तों इसको इस तरह किसे मिला लें कि यह बिन्दे का जो निसान है इसमें है और इसमें भी है इस बिन्दे की निसान को दोनों को हमें मिला के लगाना होता हुआ कि देखिए आगया आप चाहिए तो थोड़ा इसमें भी और वायल डाल दें तो ज्यादा अच्छा रहेगा तो गाज इस तेगे से आप सैटिंग कर सकते हैं और यहां कोई दिकत नहीं है बिल्कुल कंपिलीट है मेरे ख्याल से इसमें आप कोई कंपलेंट नहीं होने चाहिए तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ चुके होंगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए और चैनल में नहीं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक्यू गाइट थैंक्स फूर वाचिंग कर दो